Welcome to be banker. स्वागत है आपका आज के क्लास में। आज के वीडियो में मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। सो क्या होने वाली है आज की क्लास, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। तो बेसिक्स इंग्लिश के सीरीज में आज पढ़ने वाले हैं STILL still के प्रयोग। किसके प्रयोग जानने वाले हैं? Still. इसका उपयोग कई जगहों पे होता है, आप अगर नहीं करते हैं अभी तक इसका उपयोग तो आज की इस क्लास के बाद आप ज़रूर ज़रूर इसको करने लगे इसका उपयोग। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं इसका मतलब क्या है और कहाँ कैसे किस तरीके से ये इस्तेमाल होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप नंबर के जरिए। हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास और इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। तो सबसे पहले जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ कि किसी भी शब्द का उपयोग करने से पहले उसका मतलब जानना बेहद ज़रूरी होता है। तो चलिए इसका मतलब पहले जान लेते हैं। तो still का मतलब होता है फिर भी, अब भी, अभी भी, स्थिर या शांत। जी हाँ, इन सभी शब्दों के जगह पे आप still का इस्तेमाल आराम से कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे उपयोग बताऊंगी, आज होने वाले हैं still के सारे के सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला, I am still busy. I am still busy, मैं अभी भी व्यस्त हूँ। I am still busy, मैं अभी भी व्यस्त हूँ। I am still busy, मैं अभी भी व्यस्त हूँ। They still care, वे अब भी परवाह करते हैं। They still care, वे अब भी परवाह करते हैं। They still care. We are still here, हम अभी भी यहाँ हैं। We are still here, हम अभी भी यहाँ हैं। We are still here. He is still learning, वह अभी भी सीख रहा है। He is still learning, वह अभी भी सीख रहा है। He is still learning. It is still alive. Alive का मतलब क्या होता है? अलाइव का मतलब जीवित होता है, जिंदा होता है, ठीक है। It is still alive, यह अभी भी जीवित है। It is still alive, यह अभी भी जीवित है। It is still alive. We can still win, हम अभी भी जीत सकते हैं। We can still win, हम अभी भी जीत सकते हैं। We can still win. हम अभी भी जीत सकते हैं। We can still win. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। He is still angry. वह अभी भी गुस्से में है। He is still angry. वह अभी भी गुस्से में है। He is still angry. वह अभी भी गुस्से में है। He is still angry. They are still lying. वे अब भी झूठ बोल रहे हैं। They are still lying. वे अब भी झूठ बोल रहे हैं। They are still lying. Stay still यानी कि स्थिर रहो या शांत रहो। स्टे still, जैसे still वाटर होता है ना, still वाटर बोलते हैं ना कि this is still water, मतलब स्थिर है, पानी जो है वो शांत है, स्थिर है। मतलब स्थिर रहने के जगह पे भी आप still का इस्तेमाल आराम से कर सकते हैं। तो स्टे still, स्थिर रहो या शांत रहो, स्टे still. क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। I am still upset. मैं अब भी परेशान हूँ। I am still upset. मैं अब भी परेशान हूँ। I am still upset. It is still dark. अब भी अंधेरा है। It is still dark. अब भी अंधेरा है। It is still dark. He is still eating. वह अब भी खा रहा है। He is still eating. वह अब भी खा रहा है। He is still eating. Is he still working? क्या वह अब भी काम कर रहा है? देखिए यहाँ पे हमने क्वेश्चन पूछने के लिए still का इस्तेमाल किया। Is he still working? क्या वह अब भी काम कर रहा है? Is he still working? क्या वह अब भी काम कर रहा है? Is he still working? I am still trying. मैं अब भी कोशिश कर रहा हूँ। I am still trying. मैं अब भी कोशिश कर रहा हूँ। I am still trying. मैं अब भी कोशिश कर रहा हूँ। I am still trying. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। It is still early. यह अब भी जल्दी है। It is still early. यह अब भी जल्दी है। It is still early. यह अब भी जल्दी है। It is still early. He still can appear in the exam. वह अभी भी परीक्षा दे सकता है। He still can appear in the exam. वह अभी भी परीक्षा दे सकता है। He still can appear in the exam. वह अभी भी परीक्षा दे सकता है। He still can appear in the exam.
Are you still going? क्या आप अब भी जा रहे हैं? Are you still going? क्या आप अब भी जा रहे हैं? Are you still going? Can we still go there? क्या हम अब भी वहां जा सकते हैं? Can we still go there? क्या हम अब भी वहां जा सकते हैं? Can we still go there? क्या हम अब भी वहां जा सकते हैं? Can we still go there? She is still cooking. वह अभी भी खाना बना रही है। She is still cooking. वह अभी भी खाना बना रही है। She is still cooking. वह अभी भी खाना बना रही है। She is still cooking. They are still there. वे अभी भी वहां हैं। They are still there. वह अभी भी वहां है या वे अभी भी वहां हैं। दे है तो वे हो जाएगा। They are still there. वे अभी भी वहां हैं। They are still there. वे अभी भी वहां हैं। They are still there. Clear है? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसे ही कोई शब्द जिनमें आपको होती है दिक्कत, आपको भी लगता है कि पता नहीं इन शब्दों का इस्तेमाल कैसे होता है, तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। उसकी क्लास भी बहुत जल्दी लेकर के आऊँगी। क्लास पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, जल्दी से शेयर कर दीजिए, पहुंचा दीजिए उन सब तक इस क्लास को जिनको भी ऐसे छोटे छोटे शब्दों को इस्तेमाल करने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है। क्लियर? इसके साथ ही आपके लिए है गुड न्यूज़, that is कि आप सब कहते हैं ना हमेशा कि मैम जो भी पढ़ाते हैं प्लीज़ उसकी किताब चाहिए, किताब चाहिए, तो लीजिए भाई, बैक टू बैक 3 किताबें लॉन्च करने वाली हूँ। एक होने वाली है फुल ऑन कॉन्सेप्ट के ऊपर, जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़ाती हूँ हेल्पिंग वर्ब्स के वो सारे उसमें होने वाले हैं। एक होने वाली है DLS यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस, यानी कि रोजाना प्रयोग होने वाले वाक्यों के ऊपर। और एक होने वाली है DLW यानी कि डेली लाइफ वर्ड्स के ऊपर, जिसका मतलब है रोजाना प्रयोग होने वाले शब्दों के ऊपर। ये तीनों किताबें बहुत जल्द आपके लिए आने वाली हैं, तो बिल्कुल प्रतीक्षा करें किताबों की। जैसे ही बुक्स लॉन्च हो जाती हैं मैं आपको बता दूंगी आपकी कौन सी फेवरेट इसमें से होने वाली है। ज़रूरी तो देखिए सारी है, लेकिन फेवरेट कौन सी होने वाली है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो क्लियर? चलिए इसके साथ ही अगर आपने अभी तक नहीं देखी है हमारी फ्री Spoken English course, जी हाँ सही सुना, ये फ्री Spoken English course है जिसमें आपको क्लास वाइज यानी कि क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3 ऐसे करते करते 60+ वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं। अपने आप में ये कोर्स पूरी तरीके से कंप्लीट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप सभी के रिक्वेस्ट पे हमने इसे अभी तक फ्री ऑफ कॉस्ट ही रखा हुआ है, तो जल्दी से ये ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता है, तो आप जल्दी से इस फुल कोर्स को अपने नंबर पर, इस नंबर पर व्हाट्सएप करके मंगवा सकते हैं। उसी कोर्स पर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। कैसे करना होगा आपको बस लिख करके भेजना है कि मुझे 6.5 घंटे वाली कोर्स चाहिए और उसकी सैंपल ई बुक भी चाहिए। तो ये दोनों ही चीज़ें जितनी जल्दी हो सके हमारी टीम द्वारा आपको भेज दी जाएंगी। क्लियर?
इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। अब भाई इंक्वायरी किस बात की करनी है? इंक्वायरी इस बात की करनी है कि क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, कैसे आपको मटेरियल मिलेगा, कैसे आपका होमवर्क चेक होगा, आपको होमवर्क कब कब सबमिट करना है, क्लासेस कब कब आती हैं, और ये सारी की सारी डिटेल्स। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी कि अगली बैच इस कोर्स की कब शुरू होने वाली है। जी हाँ, ये बैचेस में ही ये कोर्स शुरू होती है, ऐसे रैंडम एडमिशन्स नहीं होते हैं। बैचेस की डेट निकलती है, उसी में इसमें एडमिशन होता है। तो जल्दी से पता कर लीजिए अगली बैच जो है इस कोर्स की कब शुरू होने वाली है। इसके साथ ही ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स, यानी कि इंग्लिश ग्रामर की बेसिक वाली course, basic English grammar course है ये। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, या ऐसे भी आपको इंग्लिश का जो बेसिक ग्रामर जो है वो आपको आना ही चाहिए। ये आपको तैयार करता है एडवांस लेवल के ग्रामर के लिए, और एडवांस लेवल के ग्रामर अगर आपको आने लगेंगे तो ही तो एग्जाम में आंसर्स बनेंगे, क्वेश्चंस बनेंगे, है ना। तो बेसिक क्लियर होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता करिए इसकी अगली बैच कब शुरू होती है। ये भी है basic English grammar for kids. अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आपको ये पता होगा कि बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अब ये आसान है क्योंकि बी बैंकर लेकर के आया है basic English grammar for kids, यानी कि छोटे बच्चों के लिए ये कोर्स है, एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइंड है। खेल खेल में इसमें बच्चों को सिखा दी जाती है इंग्लिश ग्रामर, उनका हो जाता है कॉन्सेप्ट क्लियर, उनको बोरियत नहीं होती, उनको मन लगा रहता है पढ़ने में। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए और पता कर लीजिए इसकी अगली बैच जो है वो कब शुरू होने वाली है। ये है कॉम्बो कोर्स, यानी कि बेसिक इंग्लिश ग्रामर और राइटिंग फॉर स्कूल, ये दोनों ही चीज़ें इसमें आपको मिल जाती हैं। आप किसी भी स्कूल में पढ़ते हो, आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, भाई इंग्लिश ग्रामर और राइटिंग सेक्शन से आपका सामना तो ज़रूर होता होगा। मुश्किल अगर लगता है आपको ये, तो ये दोनों ही सोल्यूशंस लेकर के आए हैं। इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इसमें आपको बेसिक ग्रामर तो सिखाया ही जाता है आपके क्लास का, साथ ही साथ राइटिंग सेक्शन यानी कि essay writing, speech writing, debate writing, notice writing and what not, जो भी राइटिंग सिलेबस है ये पूरा आपको कराया जाता है। स्पेलिंग मिस्टेक्स कैसे आप अवॉइड कर सकते हैं ये भी आपको बताया जाता है। तो बिल्कुल इसकी इंक्वायरी जल्दी से इस नंबर पर कर लीजिए। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो किसी भी ऐसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। नाम है प्रीमियम कॉम्पिटेटिव इंग्लिश कोर्स, तो काम भी बिल्कुल प्रीमियम होने वाला है। चाहे हो आपकी आरसी, चाहे हो आपका ग्रामर, चाहे हो वोकैबुलरी, चाहे हो बेसिक से एडवांस वाले क्वेश्चंस, बिल्कुल जीरो से लेकर के हीरो तक का सफर इसमें आपको कराया जाता है। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी कर लीजिए कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें। और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be.